नमस्ते फ्रेंड्स, Sparkle Kitchen में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ gehu ka atta और methi के टेस्टी और हेल्दी पराठे की रेसिपी। इसे गुजरात में थेपले के नाम से जाना जाता है और ये गुजरात की फेमस डिश है। तो चलिए आज मैं आप सबके साथ थेपले की रेसिपी शेयर करती हूँ। तो थेपला बनाने के लिए हमें सबसे पहले मेथी को डंठल से अलग करके इसे अच्छे से वॉश करके काट के रेडी कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने पत्ते को अलग कर लिया है, अब इसे वॉश करके मैं काट लूँगी। और यहाँ पे हम अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को कूट के रेडी कर लेंगे। तो थेपला बनाने के लिए यहाँ पे हमें 4 से 5 kali lahsun और बड़ा टुकड़ा अदरक का और 3 hari mirch को हमें इसे ऐड करके इसमें कूट लेना है। और इसमें कूट के ऐड करने से हमारे थेपले का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आप चाहो तो इसका पेस्ट भी यूज़ कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे हरी मिर्च को हम छोटे-छोटे टुकड़े करके इसे हम अच्छे से कूट लेंगे। और फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि मेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो देखिए यहाँ पे हमारा अदरक, मिर्च और हरी हरी मिर्च का पेस्ट बनके रेडी है। अब हम एक परात लेंगे और इसमें हम 2 cup gehu ka atta ऐड करेंगे और 1/2 cup हम besan ऐड करेंगे। यहाँ पे आप मिक्स फ्लोर का भी पराठा बना सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैंने सिर्फ besan का यूज़ किया है और besan हमें सिर्फ 1/2 cup ही ऐड करना है। और बाद में हम 1 tsp haldi powder, 1 tsp dhaniya powder और चुटकी भर हम hing ऐड करेंगे। और 1 टीस्पून जितनी ajvayan हम हथेलियों पे लेके इस तरह से मसल के इसमें ऐड करेंगे ताकि फ्लेवर बहुत ही अच्छा आए। और hing और ajvayan से हमारा डाइजेशन बहुत ही अच्छा रहता है, तो आप ज़रूर ऐड करें। और स्वाद अनुसार हम नमक ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने 1.5 टीस्पून जितना नमक ऐड किया है। और अदरक और मिर्च का पेस्ट ऐड कर देंगे। जो हमने कूट के रखा था वो सारा हम इसमें ऐड कर देंगे। और फिर हमने मेथी को अच्छे से काट के वॉश कर लिया था, उसे भी ऐड कर देंगे। यहाँ पे 2 cup आटे के लिए मैंने 1.5 cup जितनी मेथी का यूज़ किया। आप जितनी चाहो उतनी मेथी ऐड कर सकते हो। और पराठे में मेथी बिल्कुल कड़वी नहीं लगती है, तो आप बिल्कुल डरिए मत, जितनी मेथी चाहे उतनी ऐड कर सकते हो। और यहाँ पे 1/4 cup मैंने oil का यूज़ किया, आप चाहे तो घी भी ऐड कर सकते हो। और 1/4 cup हम dahi ऐड करेंगे। और dahi से हमारे पराठे बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट बनते हैं और लंबे टाइम तक ये ख़राब नहीं होते। और आप 4-5 दिन के लिए अगर पराठे को स्टोर करना चाहते हो तो आप इसे सिर्फ dahi से इसका आटा लगाएं, पानी का यूज़ मत करें, तो आपके पराठे लंबे टाइम तक ख़राब भी नहीं होंगे, सॉफ्ट भी रहेंगे और टेस्टी भी लगेंगे। तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। और सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बाद में इसका आटा लगाएंगे।
और ज़रूरत लगे उतना ही हम पानी ऐड करेंगे, ज़्यादा पानी इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप तीन चार टेबलस्पून जितना पानी ऐड करोगे और इसका आटा बहुत ही अच्छे से लग के तैयार हो जाएगा। तो देखिए ये तीन चार टेबलस्पून पानी से हमारा आटा अच्छे से लग के तैयार हो गया। और इसका आटा हमें सख्त नहीं गूँथना है, बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम आटा बना के हमें रेडी करना है। और थोड़ा सा ऊपर से ऑयल लगा के इस आटे को हम चिकना कर लेंगे। और इस आटे को रेस्ट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, पर मेथी की वजह से इसमें पानी रिलीज़ होगा और हमारा आटा बहुत ही चिपचिपा हो जाएगा, इसलिए इसका आटा गूँथ के आप तुरंत ही इसके पराठे बेलें। तो पराठे बेलने बेलने के लिए आप एक लुआ बनाएंगे और फिर इसमें हम सूखा आटा लगा के इसके पराठे बेल लेंगे। आप चाहे तो इसमें ऑयल लगा के भी इसके पराठे बेल सकते हो। तो जब आपका पराठा चिपकने लगे तो आप इसमें सूखा आटा लगा के इसके पराठे बेल सकते हो। और इसके पराठे हमें बहुत ही पतले पतले बेल के तैयार करने हैं। तो देखिए इस तरह से हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और बहुत ही पतला पतला हम पराठा बेल लेंगे। इस तरह से हम सारे पराठे बेल के रेडी कर लेंगे। देखिए तो इस तरह से हमें बिल्कुल पतला सा हाँ रोटी जैसा पराठा बना के तैयार करना है। अब हम एक तवा लेंगे और गैस की फ्लेम को चालू कर देंगे और पराठे को हम सेक लेंगे। और पराठा सेकने के लिए हमें गैस की फ्लेम मीडियम टू लो रखनी है और इसे हाई हीट पे बिल्कुल नहीं सेकना है। और पराठा सेकने के लिए पहले हम तवे पे पराठा रखेंगे और इसे थोड़ी देर सेकने देंगे। पहले हम इसमें ऑयल नहीं लगाएंगे। जब एक परत इसकी थोड़ी सी सिक जाएगी उसके बाद इसे पलट के फिर उसके ऊपर हम ऑयल लगाएंगे। तो देखिए इस तरह से हमें थोड़ा सा ऑयल लगा के इस पराठे को सेक लेना है। तो एक तरफ थोड़ा सा सिक गया है, बाद में हमने इस पे ऑयल लगा दिया। अब दूसरी तरफ भी पलट के इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। तो देखिए दूसरी तरफ ब्राउन स्पॉट आ गए। अब दूसरी तरफ भी हम थोड़ा सा ऑयल लगा के इसे सेक लेंगे और इसे हमें दबा दबा के अच्छे से सेक लेना है। और ये इस पराठे को आप कितने भी दिन रखो, दो चार दिन फिर भी ख़राब नहीं होते और ये बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट पराठे बनके तैयार होते। और इसे अच्छे से दबा दबा के सेक लेना है। और जब आपका पराठा थोड़ा सा सिक जाए, बाद में इसकी फ्लेम को थोड़ा सा हाई कर दो और फिर इसे दबा दबा के जब तक ब्राउन स्पॉट ना आ जाए तब तक इसे सेक लेना है। तो देखिए हमारा पराठा बिल्कुल सेक के रेडी है। अब हम दूसरा पराठा ऐड कर देंगे और दूसरे पराठा भी थोड़ा सा ऐसे सिकने लगे, बाद में हम इसे पलट देंगे और ऊपर से थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे।
और फिर इसे पलट देंगे और दूसरी तरफ भी हम ऑयल लगा देंगे। और इसमें ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा ऑयल लगाएंगे फिर भी आपके पराठे बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट बनके तैयार होंगे। और दबा दबा के इस पराठे को अच्छे से हमें सेकना है और जब ब्राउन स्पॉट आ जाए बाद में हम इसे निकालेंगे। तो देखिए इस तरह से हम सारे पराठे बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए मैंने सारे पराठे बना के तैयार कर लिए और ये बहुत ही सॉफ्ट, मुलायम और बहुत ही टेस्टी पराठा बन के तैयार होता है। तो आप इस पराठे को ज़रूर बना के ट्राई करना, आपको ज़रूर पसंद आएगा और अपने एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करना। तो देखिए ये कितना सॉफ्ट और टेस्टी पराठा बन के तैयार हुआ। देखिए ये बहुत ही सॉफ्ट है और ये ठंडा होने के बाद और भी सॉफ्ट हो जाएगा। तो आप इस पराठे को ज़रूर बनाना। तो चलिए मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।